अवैध खनन और जमीन घोटाला मामले में Ranchi के HotwarJail में बंद PremPrakash और अमित अग्रवाल को Jharkhand से बाहर शिफ्ट करने की तैयारी चल रही है। इन्हें दूसरे राज्य के जेल में शिफ्ट किया जा सकता है। इसे लेकर ईडी ने इन दोनों अपराधियों की संदिग्ध गतिविधियों के मद्देनजर केंद्रीय गृह मंत्रालय को पत्र लिखा है। वहीं दूसरी ओर जेल में छापेमारी के दौरान मिले सबूतों को अब ईडी पीएमएलए कोर्ट में पेश करेगी, ताकि इन सबूतों के आधार पर इन दोनों ही षड्यंत्रकर्ताओं को राज्य से बाहर भेजा जा सके। पीएमएलए कोर्ट से परमिशन मिलते ही इन्हें दूसरे राज्य के जेल में भेज दिया जाएगा। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक PremPrakash और अमित अग्रवाल को गुजरात, असम या महाराष्ट्र की जेल में भेजा जा सकता है। वहीं जेल में बंद अभियुक्तों को मदद पहुंचाने वाले जेल अधीक्षक हामिद अख्तर और जेलर मोहम्मद नसीम खान को जांच एजेंसी सोमवार यानी कि आज समन कर सकती है। ईडी को छापेमारी के दौरान ये पता चला था कि अवैध खनन, टेंडर कमीशन घोटाला, जमीन घोटाला और शराब घोटाला मामले में गिरफ्तार आरोपियों को जेल में विशेष सुविधाएं दी जा रही हैं। ईडी ने जेल से कुछ सीसीटीवी फुटेज भी जब्त किया है, जिसकी जांच चल रही है। यही फुटेज दिखाकर जेल सुप्रिंटेंडेंट और जेलर से सवाल पूछे जाएंगे। वहीं इस मामले में अब कई अधिकारी भी जद में आ गए हैं। ईडी को मिली खबर के मुताबिक कई अधिकारी PremPrakash से मिलने जेल जाते हैं। इस संबंध में जेल परिसर के आसपास के कॉल डंप के जरिए पता लगाया गया कि आखिर कौन-कौन से अधिकारी उसके संपर्क में हैं। अब ईडी इन अधिकारियों की सूची तैयार करने में जुट चुकी है। सूची तैयार हो जाने के बाद इन्हें समन भेजकर पूछताछ के लिए बुलाया जाएगा। यही नहीं, ईडी को ये भी खबर मिली है कि PremPrakash ने जेल जाने के बाद कई जेल अफसरों और जेल कर्मियों को फायदा पहुंचाया है। मामला संज्ञान में आने के बाद अब ईडी जेल कर्मियों को PremPrakash के द्वारा किस तरह के लाभ पहुंचाए गए हैं, इसकी जांच शुरू कर चुकी है। ईडी को जानकारी मिली है कि PremPrakash ने जेल में रहते हुए अपने पावर और प्रभाव का इस्तेमाल कर जेल के कई कर्मियों को हथियार का लाइसेंस दिलवाया है। इस मामले में अब ईडी यह जांच कर रही है कि पिछले एक साल में किन-किन जेल कर्मियों के नाम से आर्म्स लाइसेंस जारी हुए हैं। वहीं ईडी के गवाहों को प्रभावित करने में एक जिले के एसपी की भूमिका की भी जांच हो रही है। ईडी को एसपी स्तर के अधिकारी के खिलाफ सबूत भी मिले हैं। बता दें, ईडी ने बीते शुक्रवार को होटवार स्थित बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा में छापेमारी। ये छापेमारी ईडी ने सूत्रों के हवाले से मिली जानकारी के आधार पर शुरू की थी। ईडी को पता चला था कि PremPrakash जेल में रहते हुए ईडी के विरुद्ध षड्यंत्र रच रहा है। वहीं विभिन्न घोटाले के आरोपियों के साथ मिलकर ईडी अफसरों को नुकसान पहुंचाने की तैयारी में है। इसके लिए वे लोग जेल में बंद विभिन्न घोटालों के गवाहों को भी तोड़ने की कोशिश कर रहे थे।
वहीं दूसरी ओर छापेमारी के बाद जेल प्रशासन ने सख्ती बरतना शुरू कर दिया है। जेल परिसर के आसपास आने जाने वालों से पूछताछ की जा रही है। वहीं जेल में बंद कैदियों से मिलने आने वाले परिजनों से भी सख्ती से पूछताछ की जा रही है। अब देखने वाली बात यह होगी कि क्या वाकई में PremPrakash और अमित अग्रवाल को दूसरे राज्य के जेल में भेजा जाएगा। तब तक के लिए आप बने रहें हमारे Loktantra19 के साथ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे ज़रूर से लाइक और शेयर करें। हमारे चैनल Loktantra19 को फॉलो और सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिलहाल लेते हैं अलविदा। जोहार।